क्वेश्चन नंबर फोर है अपने सामने, इसमें क्या दिया, tap P can fill a cistern in six hour and tap Q empty the full cistern in ten hours. If both taps P and Q are kept open simultaneously then in how many hours will the empty cistern can be completely full. नल P किसी टंकी को छः घंटे में भर सकता है और नल Q भरी हुई टंकी को दस घंटे में खाली कर सकता है। यदि P और Q दोनों नलों को एक साथ खोला जाता है तो खाली टंकी पूर्ण रूप से कितने घंटे में भरेगी। देखिए प्रश्न बिल्कुल आसान है। क्या दिया अपन को, एक P दिया है एक Q दिया है। P कितने घंटे में भर सकता है, छः घंटे में भर सकता है। Q क्या कर सकता है, दस घंटे में खाली कर सकता है। खाली कर सकता है तो इसके आगे माइनस का साइन लगा लिया। अब लेंगे अपन एलसीएम, एलसीएम लेंगे कितना आ जाएगा, एलसीएम आ जाएगा थर्टी, सिक्स फाइव से थर्टी होता है, टेन थ्री से थर्टी होता है। इसकी एफिशिएंसी माइनस में, दोनों को साइमल्टेनियसली मतलब एक साथ खोला जाता है, एक साथ खोला जाता है, दोनों जोड़ के एफिशिएंसी काम करेंगे। प्लस फाइव इसकी है, इसकी minus three, plus five minus three जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा टू, टू की एफिशिएंसी से काम करना है, कितना काम करना है, थर्टी यूनिट काम करना है, कितना टाइम लगेगा, फिफ्टीन आवर्स लग जाएंगे, पंद्रह घंटे पूरे पूरे लग जाएंगे। ठीक है, तो ए ऑप्शन करेक्ट आंसर।